Hello friends, welcome to Kitchen Aaptak. Friends, आज हम Matar wala began ka bharta बनाएंगे। उसके लिए हमें किस किस चीज़ की ज़रूरत पड़ेगी, चलिए मैं आपको बताती हूँ। ये मैंने बैंगन लिए हैं, मटर है, ग्रीन चिल्ली है, कोरिएंडर है, थ्री मैंने अनियंस लिए हैं और गार्लिक भी लिया है। और इसके लिए salt, coriander powder, red chilli, garam masala और ये वेजिटेबल ऑयल भी यूज़ करेंगे। चलिए आगे देखते हैं हम क्या प्रोसेस करते हैं। फ्रेंड्स, इसमें मैं आपको टिप्स और ट्रिक्स भी दूंगी कि किस तरीके से हम बनाएंगे तो ये Baigan ka bharta बढ़िया बनेगा। इसमें हम, आप देखिए, सबसे पहले मैं ये ब्रिंजल में कट लगाऊंगी इस तरीके से। ये देखिए, इस तरीके से मैं कट लगा रही हूँ। कट लगाने का हमें ये बेनिफिट होता है कि मैं अंदर से चेक भी कर लेंगे कि इसमें कोई कीड़ा वगैरह ना हो या बैंगन ख़राब तो नहीं है, ताकि भूनने के बाद हमारा कोई भी चीज़ वेस्ट ना जाए। ये देखिए, इस तरीके से हम चेक कर लेंगे। ये मैंने तीन कट लगाए हैं इसमें। अब हम क्या करेंगे, ये जो मैंने गार्लिक लिया है इसको मैं एक एक दो दो कली इसमें डाल दूंगी इस तरीके से। और ये ग्रीन चिल्ली भी मैं इसमें डाल दूंगी। फ्रेंड्स, इसमें यही ट्रिक है कि इसमें जब ये भर जाता है तो साथ ही बैंगन के भुन जाता है और इसमें टेस्ट जो है भरते का बहुत ही बढ़िया आता है। इसी तरीके से हम दूसरे बैंगन में भी इसी तरीके से कट लगाएंगे और इसी तरीके से ग्रीन चिल्ली और गार्लिक ऐड कर देंगे। ये देखिए, दोनों बैंगन्स में मैंने भर लिया है। अब हम क्या करेंगे, ये भी एक ट्रिक है फ्रेंड्स, इसमें हम अब ऑयल लगाएंगे। ये देखिए, ये मैंने ऑयल ले लिया है और इस तरीके से हम ये बैंगन के ऊपर लगाएंगे। इसका ये बेनिफिट होता है फ्रेंड्स कि ये जो छिलका है भुनने के बाद आराम से उतर जाता है और इसको हमें पानी में डालने की ज़रूरत नहीं पड़ती है। अगर हम पानी में डालते हैं तो बैंगन में भी पानी चला जाता है और हमने इसमें कट लगाए हैं तब तो बहुत ही चांसेस हैं कि बैंगन में पानी चला जाए। तो हम इसको ऐसे ऑयल लगाएंगे और भुनने के बाद छिलके वैसे ही उतारेंगे। ये अब हम इसको ग्रिल कर लेते हैं।
ये मैंने ग्रिल होने के लिए रख दिए हैं ये बैंगन। धीरे धीरे इसको फ्लिप करके मैं इन बैंगन्स को अच्छे से भून लूँगी। ये देखिए बैंगन अच्छे से भुन चुके हैं, ये आप देख सकते हैं। इसको मैं प्लेट में निकाल लेती हूँ और इस तरीके से इसके छिलके जो हैं वो हम रिमूव कर देंगे। ये देखिए बहुत ही ईज़िली से छिलका इसका उतर रहा है, ये आप देख सकते हैं, मेरे को कोई भी दिक्कत नहीं हो रही। फ्रेंड्स, आप इस बात का ध्यान रखिए, थोड़ा बैंगन को ठंडा कर लीजिए, उसके बाद में छिलके उतारिए ताकि गर्म ना लगे। इस बात का आपको ध्यान रखना है। ये देखिए धीरे धीरे मैंने सभी छिलके उतार लिए हैं और ये दूसरे बैंगन के भी मैं इसी तरीके से छिलके उतार लूँगी सभी। अब हम कढ़ाई रख देते हैं गैस पे और ये मैंने ऑयल ऐड कर दिया है। ये अनियंस मैंने बारीक चॉप कर लिए थे और अब मैं इसमें ऐड कर दूँगी। ये अनियंस को हम स्टर करते हुए अच्छे से फ्राई कर लेंगे। इधर पैन में मैंने पानी गर्म रख दिया है, इसमें मैं ये मटर ऐड करूँगी और मटर को बॉईल कर लेंगे, जिससे कि ये मटर हमारे कच्चे ना रह जाए। ये जो इधर हमने बैंगन छील के रखे थे, इसको भी मैं इस तरीके से मैश कर लूँगी। इसको मैंने इस तरीके से पहले ही मैश कर लिया है, क्योंकि अगर हम कढ़ाई में ऐसे ऐड कर देते हैं तो जो हम मटर ऐड करेंगे वो भी साथ में पिस जाएंगे। मटर में हम थोड़ी सी शुगर ऐड करेंगे, जिससे मटर हरे रहेंगे, इनका कलर चेंज नहीं होगा। अनियंस भी अच्छे तरीके से पक चुके हैं। मैं इसमें अब ये टमाटर कटे हुए हैं, ये मैं ऐड कर दूंगी इस तरीके से। इसको हम स्टर करते हुए पका लेंगे अच्छे से इस तरीके से, क्योंकि ये जो मसाला हमने तैयार किया है इसका फ्राई होना बहुत ही ज़रूरी है। इधर ये मटर भी बॉईल हो चुके हैं, तो मैं इन मटर को ये छलनी की मदद से निकाल लूँगी और भरते में ऐड कर देंगे। मटर को भी फ्राई करना बहुत ज़रूरी है, तो इसी मसाले के साथ हम मटर को भी अच्छे से फ्राई कर लेंगे इस तरीके से।
अब मैं इसमें मेथी लूँगी और मेथी को भी क्रश करके मैं इसमें ऐड कर दूँगी। इससे इसका टेस्ट बहुत ही बढ़िया हो जाएगा। अब हम सभी मसाले को खूब अच्छी तरीके से पका लेंगे, क्योंकि मसाला जो है वो अच्छे से फ्राई होना बहुत ही ज़रूरी है। अब मैं इसमें सॉल्ट ऐड करूँगी। आप अपने स्वाद अनुसार कर सकते हैं, पर मैं इसमें वन फोर्थ चम्मच ऐड कर रही हूँ। ये मैं धनिया पाउडर ऐड कर रही हूँ और अब मैं इसमें रेड चिल्ली भी हाफ टेबल स्पून ऐड कर दूँगी। ये मसाले आप अपने टेस्ट के अनुसार कर सकते हैं और इसको हम फ्राई करेंगे अच्छे से। मसाले भी पक जाने चाहिए। फ्रेंड्स, इसमें अभी हमने गरम मसाले का यूज़ नहीं किया है। अगर हम अभी गरम मसाला डाल देंगे तो उससे ये भरता जो है वो थोड़ा ब्लैक हो जाएगा। ये मसाला जो है काफ़ी अच्छे से भुन गया है और घी भी साइडों में छोड़ दिया है, तभी हमें पता लग पा रहा है कि ये मसाला अच्छे से भुन गया है। और अब मैं ये जो बैंगन मैंने मैश किए हुए थे वो भी इसमें ऐड कर दिए हैं और इसको अच्छे से मिक्स करते हुए हम स्टर करेंगे। आप देखिए इसमें जो मैंने मटर डाले हैं वो बिल्कुल भी मैश नहीं हुए हैं। बॉईल करने से मटर हमारे अच्छे से पक भी गए हैं और मैश भी नहीं हुए और भरते में बहुत ही सुंदर भी लग रहे हैं। अब आप देख सकते हैं भरता काफ़ी पक चुका है, लेकिन फिर भी हम इसको अच्छे से पकाएंगे क्योंकि इसमें कच्चापन नहीं रहना चाहिए। कच्चापन रहेगा तो भरते में टेस्ट अच्छा नहीं आएगा, इसलिए हम इसको अच्छे से फ्राई करेंगे। ये देखिए फ्रेंड्स, आपने देखा होगा मैंने एक्स्ट्रा ऑयल इसमें नहीं यूज़ किया है। जितना भी मैंने ऑयल यूज़ किया है सभी इस भरते में मिक्स हो गया है। एक्स्ट्रा आपको कढ़ाई में ऑयल नहीं दिखाई देगा। मैं कलर के लिए थोड़ी सी कश्मीरी लाल मिर्च ऐड की है, जिससे इसका कलर बहुत ही बढ़िया हो जाएगा। और हमने इसमें ग्रीन चिल्ली का भी यूज़ किया था और गार्लिक का भी यूज़ किया था, जिससे इसका टेस्ट है बहुत ही बढ़िया हो गया है। और मैं अब इसमें हरा धनिया कटा हुआ डालूंगी इस तरीके से।
आप देख रहे हैं, भरता बहुत ही अच्छे से पक चुका है। अब मैं इसमें जो है गरम मसाला ऐड करूँगी। गैस मैंने बंद कर दी है। जब तक गैस जलती रहेगी तब तक हम इसमें गरम मसाला ऐड नहीं करेंगे। अब आप देखिए मैंने इसको स्टर करके मसाला भी मिक्स कर दिया है। इससे टेस्ट इसका बहुत ही अच्छा हो जाता है और देखिए कलर भी बहुत अच्छा आया है, पक भी गया है और टेस्ट वाइज तो बहुत ही बढ़िया है। अब मैं इसको सर्व करने के लिए ये बॉल में निकाल लिया है। हरे धनिए से हम इसको गार्निश करेंगे इस तरीके से। आप देख सकते हैं बहुत ही बढ़िया ये भरता तैयार हुआ है, टेस्ट वाइज भी और देखने में भी। फ्रेंड्स, अगर आपको मेरी वीडियो पसंद आई हो तो मेरी वीडियो को लाइक शेयर करना ना भूलें। और फ्रेंड्स, आप कमेंट्स भी कीजिए, कोई आपके क्वेश्चन है वो भी मेरे से पूछ सकते हैं, मैं उसका जवाब दूंगी। और चैनल को सब्सक्राइब करिए जिससे मेरी नई नई वीडियो आपको मिलती रहे। Thank you.